नमस्कार दोस्तों मैं आपका स्वागत करता हूं मेरे चैनल तेसीविल कॉंटक्ट दोस्तों बहुत सारे लोगों का फोन आता है कि सरा में बैंक सॉल्वेंसी बनवानी है तो यह कहां बनेगी कैसे बनती है यह क्या होती है क्या नहीं होती है क्यों की लोगों को पता नहीं है तो इस बारे में मैं बैसे तो मैंने पहले एक वीडियो बता रखा है बना रखा है इसके अंदर की bank solvency क्या होती है लेकिन फिर भी मैं आपको ये फिर दुबारा समझा जेता हूं किस तरीके से ये हमें बनवानी है क्या करना है तो दोस्तों सबसे पहले अगर आपको bank solvency ब बनवानी है अगर आपको registration या license बनवाना है सरकार PWD का या किसी और विवाद के लिए तो वहाँ पे आप जाएं और उन लोगों से बात करें तो वह अगर आपको बताते हैं कि आपको ये bank solvency चीए तो आप लोग उनसे पहले ये पूछें इसरह में ये bank solvency कितने की पाना है तो आप से पता चल रहा है आपको कि bank solvency नाम पता आरा कि bank solvency ये भी एक तरीके से समझना कि आपकी आपकी प्रमान पत्र के तौर पर या bank guarantee जिसको कहते हैं वह होता है आप आप लोग क्या करोगे सबसे पहले आप बैंक में जाओगे और दोस्तों सबी लोगों स बहुत सारे लोगों के मेरे पास जब यह बात होती है तो पुस्ते सरम है bank ने bank solvency बनाने समना कर दिया कि हमारे पास या bank solvency नहीं बनती है तो दोस्तों bank क्या करते हैं आप इस बात को थोड़ा सा मैं आपको समझा देता हूं कि छोटी ब्रांच होती है जैसे अपने गाह क्योंकि यह काम बड़े साखा जो होती है head office होती है इनकी बैंकों की उनके अंदर बनती है अब आप लोग जैसे किसी में बैंक में जाओगे छोटी जगे पर है तो आपको पता भी नहीं होगा कि bank solvency क्या है तो आप लोग क्या करें जो आपकी बैंकों की जो head office होती है उन आपको यह bank solvency बना के दे देंगे अब वो लोग जहां आप office के जिसकान के लिए बनवा रहे हैं उनसे पूछो कितने लाकि तो इतने लाकि आप यह bank solvency बनवा ले और यह bank solvency बनवा के आप उनको दे दें अब ज्यादा तर लोग क्या करते हैं कि हमारा इस bank में खाता है यह उस bank से बन जाएगी यह सभी bank मनाते हैं लेकिन अगर आपको बनवानी है तो ज्यादा तर SBI का काम होता है Central Bank of India में यह सरकारी काम ज्यादा तर सरकारी bankों में ही होते हैं तो आप उनमें अगर आप नए हो तो उनमें आप account खुलवाएं और उसी से यह काम करें तो दोस् सब्सक्राइब करनी है तो आप मेरे से मेरे नमबर पर सुबहर है दस बज़े से लेकर स्याओं को आठ बज़े कर सकते हो अगर मैं विजी हूँ तो आपका फ़ॉन नहीं उठापाऊंगा लेकिन या तो आप बाद में कर सकते हैं या फिर मैं आपको बापिस रिटर्न कॉल जैसे फिरी होंगा उसके बार मैं आपको यह दुबारा से मैं अपने आप कॉल कर सकता हूं दोस्तों और एक बात जरूर ध्यान रखें कि आप लोग एक लाइक की कंजूसी ना करें आप एक लाइक तो कर सकते हो इतनी बात पताने के लिए क्योंकि मैं आपसे कोई ऐसी की बा